niyojit शिक्षकों से जुड़ी बड़ी खबर सामने आ रही है और सरकार ने राहत देने के लिए कोर्ट का रुख किया है। नमस्कार, Darsh News में आपका स्वागत है। मैं हूं अनुराग। जहां एक तरफ नियोजित शिक्षक लड़ाई लड़ रहे हैं सरकार से, वो मांग कर रहे हैं कि सक्षमता परीक्षा को रद्द कर दिया जाए, सक्षमता परीक्षा न लिया जाए और, और उन्हें राज्यकर्मी का दर्जा दिया जाए। सीधे सीधे वैसी स्थिति में सरकार जो है नियोजित शिक्षकों के लिए सामने आई है। दरअसल उन नियोजित शिक्षकों के लिए तो नहीं आई है, लेकिन वैसे शिक्षक, वैसे नियोजित शिक्षक जो छठे चरण में बहाल हुए थे। दरअसल इन शिक्षकों की बहाली बीएड की डिग्री के आधार पर की गई थी, जो बाद में कोर्ट ने खारिज कर दी। कोर्ट ने कह दिया, दरअसल सुप्रीम कोर्ट का ही ऑर्डर आया था कि वन टू फाइव के शिक्षक जो है वो बीएड डिग्रीधारी नहीं बन सकेंगे। वैसी स्थिति में मामला Bihar में भी कोर्ट में गया और जो छठे चरण में शिक्षक बहाल हुए थे उन पर भी हाईकोर्ट ने, पटना हाईकोर्ट ने फैसला सुनाया कि इन्हें नौकरी से हटाया जाए। वन टू फाइव में आपको बताया छठे चरण में लगभग बाईस हजार शिक्षकों की बहाली हुई थी, जिसमें लगभग बारह हजार वैसे नियोजित शिक्षक बहाल हुए थे जो बीएड डिग्रीधारी थे और बाद में कोर्ट के आदेश से इनकी नौकरी पर खतरा मंडराने लगा और तब इन्होंने सरकार से गुहार लगाई, शिक्षा विभाग से गुहार लगाई कि सरकार इन्हें राहत दे, इस मामले में सरकार कुछ फैसला ले आगे, या तो इन्हें सिक्स टू एट में प्रमोट कर दे या फिर कोई और रास्ता निकाला जाए। वैसी स्थिति में सरकार सामने आई है और आपको बताएं कि इस मामले में ताजा अपडेट यह है कि इसमें सिविल रिव्यू दायर किया गया है हाईकोर्ट में और माना यह जा रहा है कि सरकार का ये जो है कदम जो है सफल होगा और नियोजित शिक्षकों को बड़ी राहत कोर्ट से मिल सकती है। जो सरकार की तरफ से जो महाधिवक्ता की राय के बाद ये फैसला लिया गया और सरकार हाईकोर्ट में गई है। अगर राहत नहीं मिली तो इस मामले को लेकर सुप्रीम कोर्ट तक जाएगी सरकार, ये भी खबर है। यानी कि नियोजित शिक्षक जो लगभग बारह हजार की संख्या में है, जो बीएड डिग्रीधारी हैं और वन टू फाइव में बहाल हुए थे, उनके लिए सरकार ने बड़ा एक्शन लिया है, बड़ा कदम उठाया है, कोर्ट गई है। और आपको बताएं कि छठे चरण में ऐसे लगभग बारह हजार शिक्षक बहाल हुए थे, बाईस हजार शिक्षकों की बहाली हुई थी, जिसमें बारह हजार बीएड डिग्रीधारी शिक्षक थे। छठे चरण की बहाली हुई थी ये छठे चरण में जो नियोजित शिक्षक बहाल किए गए थे और उसके बाद प्राथमिक शिक्षा निदेशालय के रिव्यू पर अब जो है ये मैं वन टू फाइव के जो शिक्षक थे, जिसमें जो बारह हजार उनकी संख्या थी वो पाई गई थी और उनकी नौकरी पर खतरा मंडराने लगा था कोर्ट के आदेश के बाद। तो कोर्ट के आदेश के बाद अब सरकार ने ये बड़ा एक्शन लिया है अगर यूं कहें कि बड़ा कदम उठाया है कि शिक्षकों की नौकरी बच जाए, यानी नियोजित शिक्षकों की नौकरी बचाने के लिए शिक्षा विभाग सामने आया है, के के पाठक का विभाग सामने आया है। जहां एक तरफ शिक्षक लड़ाई लड़ रहे हैं, हालांकि सक्षमता परीक्षा को लेकर जिस तरह से शिक्षा विभाग की तरफ से जो कमेटी बनाई गई उसमें कहा गया कि तीन बार जो परीक्षा पास नहीं करेंगे उन्हें नौकरी से बाहर कर दिया जाएगा, लेकिन दूसरी तरफ सरकार इन शिक्षकों की नौकरी बचाने के लिए प्रयासरत है और अब बड़ा कदम उठाया है सरकार ने। हम आपको बता दें कि जो बीएड डिग्रीधारियों के मामले में पटना हाईकोर्ट ने जो फैसला दिया था पिछले दिनों, और इसके मुताबिक जो छठे चरण में कक्षा एक से पांच में बीएड डिग्रीधारी शिक्षक नियुक्त हुए थे उनकी सेवा समाप्त करने का आदेश कोर्ट की तरफ से दिया गया था और, और कहा गया था कि उनके स्थान पर उसी मेरिट लिस्ट से नए शिक्षकों का चयन किया जाए। कोर्ट के इस फैसले से बड़े पैमाने पर शिक्षकों को असर पड़ा था, उनकी नौकरी जाने का खतरा था। हालांकि मामला फिलहाल अभी कोर्ट में है और जिस तरह से सरकार ने अब इस पर एक्शन लिया है, कदम बढ़ाया है। हम आपको बताएं कि जब कोर्ट ने यह आदेश दिया था कि प्राइमरी कक्षाओं के लिए बीएड डिग्रीधारी शिक्षक के रूप में नियुक्त नहीं होंगे, प्राथमिक कक्षाओं में डीएलएड शिक्षकों की ही नियुक्ति की जाएगी। कोर्ट ने यह साफ-साफ कहा था। दरअसल सुप्रीम कोर्ट का आदेश आया था और उसके बाद Bihar में जब टीआरई वन की परीक्षा चल रही थी उस वक्त ये सुप्रीम कोर्ट का आदेश आया था कुछ दिन पहले ही। उसके बाद जो तमाम तस्वीरें बदली थी और छठे चरण में जो शिक्षक बहाल हुए थे बीएड के डिग्री के आधार पर वन टू फाइव में, उनकी नौकरी पर हाईकोर्ट ने फैसला दिया था। और ऐसी स्थिति में अब मामला फिर से कोर्ट में है। इस बार Bihar सरकार, शिक्षा विभाग, के के पाठक जो शिक्षा विभाग के प्रमुख सचिव हैं, वो शिक्षकों के लिए कोर्ट में गए हैं ताकि उनकी नौकरी बच जाए। हालांकि अब आगे क्या होगा ये देखना दिलचस्प होगा, लेकिन फिलहाल मामला सरकार की तरफ से कोर्ट में गया है और सिविल रिव्यू सरकार की तरफ से शिक्षकों के हित में, नियोजित शिक्षकों के हित में जारी किया गया है। बने रहिए Darsh News के साथ, तमाम खबरों से आपको अपडेट रखेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, धन्यवाद।